To my hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये designerblouse की cutting और stitching. तो चलिए वीडियो स्टार्ट चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
करते हैं।
यहाँ सबसे पहले मैंने कपड़े को चार भाग में फोल्ड करके बिछा लिया है। हम दोनों जो ब्लाउज़ के दोनों बैक और फ्रंट पार्ट है दोनों साथ में cutting करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर फोर फोल्ड में कपड़े को बिछा लिया है। अब इसके बाद हम सबसे पहले ब्लाउज की लेंथ पर निशान लगाएंगे। हमें इसमें सारे मेज़रमेंट वैसे ही लगाने हैं जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज में लगाते हैं। लेंथ का, शोल्डर का, प्लस चेस्ट का, वैसे ही निशान हमें इस, इसमें लगाने हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने लंबाई पर निशान लगा लिया है। मैंने यहाँ पर साढ़े तेरह इंच, थर्टीन पॉइंट फाइव इंच यहाँ पर साढ़े तेरह इंच पर मैंने लंबाई पर निशान लगाया है। अब इसके बाद हूँ तो मैंने यहाँ पर जो अपने शोल्डर की चौड़ाई ली है वो सेवन इंच ली है।
बोट नेक रखने वाली
जितना भी आपका शोल्डर हो उसका हाफ इंच आपको यहाँ पर रखना है। अगर आप बोट नेक बना रहे हैं तो आप इसमें नॉर्मल नेक भी बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। इसके बाद मैंने यहाँ पर आर्म होल पर निशान लगा लिया है। आर्म होल पर यहाँ पर मैंने सिक्स इंच का निशान लगाया है। देखिए इस तरह से शोल्डर और आर्म होल पर मैंने यहाँ निशान लगा लिया। अब दोनों निशानों को हम मिला देंगे। इसके बाद हम लगाएंगे हमारा चेस्ट का निशान। चेस्ट का निशान हम हमारा चेस्ट का जो भी भाग, चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट है उसका चौथा भाग लेंगे। यहाँ पर हमारे चेस्ट हैं छत्तीस इंच, तो छत्तीस इंच का चौथा भाग होता है नौ इंच। तो मैं यहाँ नौ इंच पर निशान लगाऊंगी। पहले तो नौ इंच चेस्ट पर हमने निशान लगा लिया है। इसके बाद इस निशान को हम सीधा कर देंगे। नौ इंच हमारा फिटिंग का निशान है। इसके बाद हमें यहाँ पर मार्जिन का देना होता है हिस्सा। तो यहाँ पर मार्जिन के लिए हम दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखेंगे। देखिए इस तरह से दो इंच मार्जिन के लिए एक्स्ट्रा हम कपड़ा रखेंगे। इसके बाद हम हमारी कमर का निशान लगाएंगे। कमर हमारी यहाँ है तीस इंच, तो साढ़े सात इंच। देखिए आप कमर यहाँ पर साढ़े सात इंच पर हमने निशान लगाया। कमर हमारी तीस इंच है और यहाँ पर नीचे नीचे से जैसे आपने देखा है ब्लाउज में ट्रायंगल शेप है, तो यहाँ पर हम जो कमर का मार्जिन लेंगे वो एक इंच लिया है मैंने, क्योंकि हम अगर ज़्यादा मार्जिन यहाँ पर रखेंगे तो नीचे से वो कपड़ा दिखेगा जब हम फोल्ड करेंगे। तो हमें यहाँ मार्जिन सिर्फ एक इंच रखना है कमर के, यहाँ पर मार्जिन हमें कम लेना है। नॉर्मल ब्लाउज बनाते हैं तो मार्जिन हम इतना ही रखते हैं जितना हम शोल्डर में ऊपर लेते हैं, लेकिन यहाँ ये हमारा नीचे से शेप जो हो, होगा वो डिफरेंट होगा, तो हमें कमर के यहाँ से कम मार्जिन रखना है। इसके बाद मैंने यहाँ आर्म होल की गोलाई दे दी है। मैंने डेढ़ इंच की गोलाई हमारे बैक पार्ट की दी है और उसके बाद उसमें आधा इंच, देखिए आधा इंच इस तरह कम करते हुए मैंने ये गोलाई फ्रंट पार्ट की दी। जो पहली गोलाई हमारी है वो बैक पार्ट की है और जो सेकंड वाले नीचे अंदर वाली गोलाई है वो हमारी फ्रंट पार्ट की है। फ्रंट पार्ट की गोलाई हम कम रखते हैं आगे वाले हिस्से की। देखिए अब इसके बाद ये जो हमारा नॉर्मल ब्लाउज में लगता है निशान वैसा हमने लगा लिया है। अब हमें इसमें चेंज क्या करना है, हमें नीचे फाइव इंच कपड़ा बढ़ाना है। जैसे जैसे आप देख रहे हैं नीचे जो हिस्सा है जितनी भी हमने ब्लाउज की लंबाई रखी है उसमें हम पाँच इंच आगे नीचे ऐड कर देंगे। देखिए इस तरह से पाँच इंच नीचे ऐड कर कर जैसे हमने कमर का हमारा निशान लगाया उस निशान को हम सीधा कर देंगे। अब सीधा करने के बाद हमें इसमें शेप देना होगा। देखिए हमें सीधा करने के बाद इसमें शेप देना होगा। तो शेप हम कहाँ तक देंगे, हमारी फिटिंग के निशान तक। देखिए जो हमने मार्जिन लिया है वहाँ हमें निशान नहीं लगाना है, उनका जो शेप देना है ब्लाउज का वो हमें फिटिंग की जगह देना। अगर आप मार्जिन की जगह देंगे तो वो अंदर की साइड चले जाएगा, क्योंकि हम नीचे अंदर से इसको फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरह से बंद भाग की तरफ से हम गोलाई में लाते हुए इस तरह से शेप इसको दे देंगे ब्लाउज को। ये ब्लाउज का नाप हमने जो शेप दिया है वो हमने यहाँ पर फिटिंग की जगह पर दिया है, ताकि ये कपड़ा अंदर फोल्ड होने के बाद भी हमारा ये जो शेप है वो प्रॉपर दिखे ब्लाउज में। देखिए इस तरह से हमने शेप दे दिया है। शेप देने के बाद अब हम बोट नेक का निशान लगा लेंगे। तो बोट नेक के लिए हमारा जो जो भी हमारी नेक की चौड़ाई होती है उसका आधा इंच हिस्सा हम यहाँ पर रखेंगे। देखिए इस तरह जो भी हमने शोल्डर की चौड़ाई होती है उसका आधा हिस्सा हमने ले लिया है। और उसके बाद लंबाई बोट नेक में आप साढ़े तीन चार इंच तक लंबाई रख सकते हैं, उससे ज़्यादा बोट नेक में लंबाई नहीं रहती है। मैंने यहाँ तीन इंच बोट नेक में लंबाई ली है क्योंकि मैं आगे फ्रंट भाग में गले में फ्रिल लगाने वाली हूँ। और इस तरह से हम इसको शेप दे देंगे। देखिए यहाँ पर हमारा ब्लाउज में सारे मेज़रमेंट हमने निशान लगा लिए हैं, मेज़रमेंट से हमने निशान लगा लिए हैं। अब इसके बाद हमें इसकी cutting करना है। अब इसी तरह से अपने मेज़रमेंट के हिसाब से ब्लाउज में निशान लगा लें। देखिए मैं यहाँ पर ये cutting कर रही हूँ, आपका कोई भी मेज़रमेंट हो आप इस तरह से यहाँ निशान लगा लें और अपने साइज़ का ब्लाउज बना सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। कट करने के बाद हम नीचे वाला जो हमने शेप दिया उसको भी हम अलग निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर cutting कर ली है और कुछ नीचे से कुछ इस तरह से हमारा ब्लाउज का शेप दिखेगा जो देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखिए अब फिटिंग लगाते समय बस आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब इस तरह से हमारा ये जो हमारा शेप आएगा और अगर कपड़ा बाहर दिख रहा है तो हमें अंदर की साइड उसको फोल्ड कर कर सिलाई लगा देनी है। अब इसके बाद जो हमारा ये फ्रंट भाग है, फ्रंट भाग में हमें आर्म होल की गोलाई जो है कम करना है, जहां हमने निशान लगाया था तो इस गोलाई को हम छांट देंगे अपने निशान से, इस गोलाई को छांट देंगे। आगे की भाग की जो गोलाई होती है आर्म होल की, हम पीछे के भाग से पौन इंच कम रखते हैं। देखिए हमारे दोनों भाग इस तरह से तैयार हो गए। अब जो हम इन्हें मेन फैब्रिक पर रखकर ऐसे ही कट कर लेंगे। देखिए अभी हमारा मेन फैब्रिक है, इसे भी मैंने चार भाग में फोल्ड कर कर बिछा लिया है और जिस तरह से हमने अस्तर की cutting की उसे सिर्फ इसके कपड़े ऊपर प्लेस करना है और एज it is वैसी ही cutting हमें कर लेनी है। हमें इसमें कपड़ा बढ़ाना घटाना नहीं है, जैसा हमने अस्तर कट किया है वैसे ही इसको भी कट कर लेना है।
अगर आपको मेरा video pasand आ रहा है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आप stitching के और के कौन से वीडियो देखने चाहते हैं। मैं अपने channel पर उन्हें ज़रूर अपलोड करूँगी। देखिए हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया और जो नीचे से हमने प्रॉपर शेप दिया है उसे भी हम कट कर लेंगे वैसे ही। देखिए हमने जो मेन फैब्रिक है उसके ऊपर इस तरह से मेन फैब्रिक को हमें सीधा रखना है और अस्तर को इस तरह से उसके ऊपर प्लेस कर देना है। और फिर हमें नेक में और जो नीचे हमने डिज़ाइन बनाई है उसमें हम आ, सिलाई लगा देंगे और कपड़े को पलटना है हमें। देखिए इस तरह से हमने दोनों कपड़े को एक दूसरे पर रखकर सिलाई लगा लेनी है और उसे पलट देना है। अगर आप चाहें तो गले में या फिर नीचे वाले शेप में आप कैनवास लगाकर भी इसे पलट सकते हैं, पर मेरा कपड़ा यहाँ मोटा है तो मैंने यहाँ कैनवास लगाने की मुझे ज़रूरत नहीं है। देखिए मैंने दोनों गले और नीचे वाले शेप में जो हमारा कमर का शेप है वहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद जो गले में का एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर कर मैं यहाँ अलग कर दूँगी और साथ ही साथ हम गले में छोटे-छोटे कट लगा लेंगे ताकि हमारा गला आसानी से और अच्छी फिनिशिंग से पलट सके। देखिए इसके बाद मैंने यहाँ कमर वाले शेप में भी इस तरह से छोटे-छोटे कट लगा दिए। अब हमें इस कपड़े को पलट लेना है। कपड़े को पलट लेने के बाद हम नेक पर और नीचे कमर वाली हिस्से पर चपटी सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर कपड़े को पलट लिया है और दोनों दोनों भाग में हम इसी तरह से चपटी सिलाई लगा देंगे और दोनों भाग को हमें ऐसे ही रेडी करना है। देखिए इस तरह से दोनों भाग हम रेडी कर लेते हैं। देखिए हमारे यहाँ दोनों भाग, फ्रंट भाग और बैक भाग दोनों रेडी हो चुके हैं। हमने यहाँ सिलाई लगा ली है। इसके बाद हमें यहाँ पर इनमें शेप देनी है। तो जो फ्रंट वाला भाग रहेगा उसमें हम प्रिंसेस कट की शेप देंगे और जो बैक वाला भाग रहेगा उसमें हम जिस तरह से पाँच इंच लंबा टक्स लगाते हैं वैसे ही टक्स इसमें लगाएंगे। दोनों भाग में हमें इस तरह से टक्स लगा लेने। तो चलिए पहले इसमें हम टक्स लगा लेते हैं। देखिए अब यहाँ पर हमने हमारा ये फ्रंट भाग है, फ्रंट भाग में मैंने यहाँ पर प्रिंसेस कट की सिलाई लगाई है। प्रिंसेस कट की आप चाहें तो यहाँ टक्स भी लगा सकते हैं, पर प्रिंसेस कट यहाँ पर ज़्यादा सूट करेगा। और इसके बाद हमने यहाँ पर जो बैक पार्ट है हमारा उसमें जिस तरह से हम नॉर्मली ब्लाउज में फाइव इंच के लंबे टक्स लगाते हैं वैसे ही हमें यहाँ पर इसमें लगा लेने हैं। और देखिए इस तरह से हमारे जो दोनों पार्ट तैयार हो चुके हैं। अब इसे हम कंधी से जोड़ लेंगे। कंधी से जोड़ने के बाद देखिए जब आप फिटिंग लगाएं तो इस बात का ध्यान रखिएगा जो, जो कमर का जो हिस्सा है अगर वो बाहर निकलता है तो आपको बस इसमें इस तरह से इसे फोल्ड कर कर सिलाई। देखिए मैंने यहाँ ब्लाउज को दोनों को अटैच कर कर यहाँ पर स्लीव्स भी इसमें अटैच कर ली है और ये इसका लुक काफ़ी सुंदर लग रहा है देखने में। I hope आपको मेरा ये video pasand आया होगा। अगर आपको video pasand आया तो video को लाइक कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए। Thank you for watching.